Hello everyone, unit number second philosophical perspective of education की जो यूनिट नंबर सेकंड है उसके चैप्टर नंबर फाइव के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। ये जो चैप्टर नंबर फाइव है ये इस यूनिट सेकंड का चैप्टर नंबर थ्री है और आखिरी चैप्टर है। अगर हम लोग इस चैप्टर को पढ़ लेंगे तो यूनिट सेकंड जो है वो हमारी पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी। और अगर आप लोगों ने इससे पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, आप लोगों को वहाँ से playlist मिल जाएगी। playlist में जा करके आप लोग लाइन से वीडियोस देख सकते हैं। ठीक है, तो चैप्टर नंबर फाइव हमारा है पूर्वी तथा पश्चिमी दर्शन में तुलना। तो देखिए, एक पहले पढ़ाने से पहले एक ओवरव्यू दे देता हूँ। पूर्वी दर्शन जो है वो भारतीय दर्शन से जुड़ा हुआ है और पश्चिमी दर्शन यूरोप की तरफ के दर्शन जो है उनसे जुड़ा हुआ है, क्योंकि पश्चिमी विचारधारा यूरोप के देश जो कंट्रीज़ हैं जब हमारे देश में आई थी तो वही लेकर के आई थी। तो अगर भारतीय दर्शन यानी पश्चिमी दर्शन की पूर्वी दर्शन की तुलना करेंगे तो यहाँ पर वेद उपनिषद की ज़्यादा आप लोगों को देखने को मिलेगी और पश्चिमी दर्शन में जो है वो फैक्ट की चीज़ों के मतलब दर्शन आप लोगों को देखने के लिए दिखाई देंगे। तो चलिए पूर्वी दर्शन की बात करते हैं। तो पूर्वी दर्शन की जब हम लोग बात करते हैं तो इसके अंतर्गत वैदिक काल तथा उत्तर वैदिक काल जो है वो आते हैं। पूर्वी दर्शन में क्या है, वेदों को श्रेष्ठ माना गया है और वेदों के बारे में ही चर्चा करने के लिए कहा गया है। इसी के साथ साथ पूर्वी दर्शन को वेदमूलक भी कहा गया है, अर्थात पूर्वी दर्शन का मुख्य आधार जो है वो वेद है। यदि हम लोग वेद का ही अध्ययन करेंगे तो ही हमारा पूर्वी दर्शन कंप्लीट माना जाएगा। वैदिक काल में दर्शन के आधार पर वेदों का अध्ययन शिक्षा का आधार माना जाता था। मतलब वैदिक समय में तो जो था वो दर्शन के दर्शन जब किया गया तो मतलब वैदिक काल का जब हम लोगों ने पूरी तरीके से खोजबीन उसका सब कुछ करके देखा, हमने उसका एनालिसिस करके देखा तो पता चला कि शिक्षा का मेन आधार जो है वो वेदों का अध्ययन है। यदि हमें शिक्षा प्राप्त करनी है तो हमें वेदों का अध्ययन जो है वो करना पड़ेगा। तो उस समय वैदिक काल के आधार पर चार वेद माने जाते थे और आप सभी लोग भी पढ़े लिखे होंगे तो इतना तो ये सब चीज़ें पता ही हैं कि ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, ये चार जो वेद हैं ये उस समय मौजूद थे। तो ऋग्वेद जो है वो सबसे पुराना वेद है, आप सभी लोगों को पता है। अब देखिए जो ये ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद हैं, इनके उपवेदों के बारे में पढ़ लेते हैं। तो ऋग्वेद का जो उपवेद है वो आयुर्वेद है, यजुर्वेद का जो उपवेद है वो धनुर्वेद है, सामवेद का जो उपवेद है वो गंधर्ववेद है, अथर्ववेद का जो उपवेद है वो शिल्पवेद है। अब ऋग्वेद के अंतर्गत क्या दिया गया है? ऋग्वेद के अंतर्गत बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं। पहला मतलब जो युद्ध हुआ था संसार में उसके बारे में वर्णन दिया गया है। तो इसी तरीके से ऋग्वेद के अंतर्गत हम लोगों को गायत्री मंत्र वगैरह दिए गए हैं। ये सारी चीज़ें ऋग्वेद के अंतर्गत दी गई हैं। यजुर्वेद के अंतर्गत जो हम लोगों को कर्मकांडों का वर्णन किया गया था और साथ ही साथ में यजुर यजुर्वेद के अंतर्गत हम लोगों को मतलब जो गद्य एवं पद्य में मिश्रित ग्रंथ है, उनका भी ज्ञान दिया गया था। सामवेद के अंतर्गत हम लोग संगीत की व्याख्या करते हैं और अथर्ववेद के अंतर्गत तंत्र, ये सबसे नवीनतम वेद है तो इसमें हम लोग तंत्र मंत्र जादू टोना की बातें करते हैं। तो देखिए, ऋग्वेद के बारे में जानते हैं, ये सबसे प्राचीनतम वेद है, ठीक है। इसमें दस मंडल पाए जाते हैं और उन दस मंडल के अंतर्गत एक हज़ार अठारह सूक्त पाए जाते हैं। और ये जो ऋग्वेद है, इसको दो भागों में बांटा गया है, एक अष्टक क्रम, एक मंडल क्रम में बांटा गया है। अष्टक क्रम के अंदर आठ अष्टक पाए जाते हैं और हर एक अष्टक में आठ अध्याय पाए जाते हैं। यानी अगर टोटल अध्यायों की संख्या की बात करें तो एक अष्टक के अंदर आठ अध्याय और टोटल आठ अष्टक मतलब एट एट जा सिक्सटी फोर अध्याय जो हैं वो इसमें पाए जाते हैं। बाकी दस मंडल जो हैं वो मैंने आप लोगों को बता ही दिया। इतना ही आप लोगों को नॉर्मली लिखना है वहाँ पेपर में जा करके। यजुर्वेद की बात करें तो इसे उपवेद जो है वो धनुर्वेद है। यह एकमात्र ऐसा वेद है जिसमें गद्य तथा पद्य दोनों मिश्रित चीज़ें दी गई हैं। मतलब गद्य एवं पद्य का मिश्रित रूप किसमें पाया जाता है? यजुर्वेद में पाया जाता है। ये जो यजुर्वेद है ये दो संप्रदायों जो कि कृष्ण व शुक्ल संप्रदाय में विभक्त किया गया है। इसमें कर्मकांडों का वर्णन किया जाता है। इसकी प्रधान शाखा जो है, जो सबसे प्रधान शाखा है, उसे हम लोग तैत्तिरीय के नाम से जानते हैं, ठीक है। तथा इसका जो यजुर्वेद का जो अध्ययन करते हैं उन पुरोहितों को हम लोग अथर्वियों के नाम से जानते हैं। तो ये यहाँ पर लिखा हुआ है। सामवेद की बात करते हैं तो सामवेद को अन्य नाम या उपवेद कहते हैं, गंधर्व वेद होता है। सामवेद के अंदर संगीत की व्याख्या की जाती है। जाहिर सी बात आप लोगों ने देखा होगा जो गंधर्व अप्सराएं हैं वो सब क्या करती हैं, नृत्य करती हैं। तो सामवेद का अगर उपवेद गंधर्व वेद है तो उसमें संगीत की ही व्याख्या की जाएगी। अध्याय व मंडल के स्थान पर इसमें जो है वो न तो सामवेद को अध्याय में विभाजित किया गया है और न ही इसे मंडल में विभाजित किया गया है, इसे प्रपाठक के रूप में विभाजित किया गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा इसके अंतर्गत जो पाए जाते हैं वो प्रपाठक पाए जाते हैं और इसमें कुल छह प्रपाठक पाए जाते हैं। भारतीय संगीत का प्रथम ग्रंथ जो है वो सामवेद को ही माना जाता है, जहाँ से इसकी उत्पत्ति हुई है। अथर्ववेद यानी शिल्पवेद की बात करें जो कि प्राचीनतम, जो कि अभी नवीनतम ग्रंथ है, इसमें बीस कांड दिए हैं, सात सौ तीस सूक्त दिए गए हैं, तकरीबन छह हजार मंत्र दिए गए हैं। इसके अंतर्गत तंत्र मंत्र जादू टोना ये सब आता है। इस लोक में फल देने वाला वेद है, क्योंकि नवीनतम है तो नवीनतम समाज के आधार पर इसमें सारी चीजें एवं कर्मकांडों को लिखा गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा कि तो ये वैदिक काल में जब हम लोगों ने दर्शन की मदद से देखा तो शिक्षा का आधार जो था वो वेदों को बनाया गया। फिर इस तरीके से समय समय बीता, समय बीतने के साथ में वेदों के काल के बाद में उत्तर वैदिक काल आया हमारा आ गया। तो उत्तर वैदिक काल में जब आया तो पूर्वी भारतीय दार्शनिकों को दो संप्रदायों में बांट दिया गया।
ठीक है, जैसे ही उत्तर वैदिक काल आया, ये जो संप्रदाय थे ये दो भागों में बट गए। एक ऐसे संप्रदाय में बट गया जो ईश्वर में विश्वास नहीं रखता था, उसे नास्तिक संप्रदाय कहा गया, और एक संप्रदाय ऐसा आ गया जो कि ईश्वर में विश्वास रखता था, जिसे आस्तिक संप्रदाय कहा गया। तो नास्तिक संप्रदाय में सबसे पहले जो आया था वो था चार्वाक दर्शन। चार्वाक दर्शन जो था वो बहुत ही प्राचीन दर्शन माना जाता है और यही सबसे पहला दर्शन था जिसने वेदों का खंडन किया था। इसने कहा था कि वेदों को पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, यह सब चीज़ें काल्पनिक होती हैं। तो क्या था कि जब इसने वेदों के खंडन का अध्ययन किया, इसने कहा सिर्फ उन चीज़ों को मानेंगे जो प्रत्यक्ष रूप से हमारे सामने हैं, जो प्रत्यक्ष रूप से हैं और जो व्यक्ति को सुख देने वाली चीज़ें हैं, केवल वही सत्य है और बाकी इसके अलावा कुछ नहीं है सत्य। प्रत्यक्ष रूप से हमें क्या दिखाई देता है? पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, ये सारी चीज़ें प्रत्यक्ष होती हैं। सुखवादी का क्या मतलब होता है? ये सारी चीज़ें व्यक्ति के जीवन के लिए बहुत ही आवश्यक है। तो इस वजह से चार्वाक ने चार महाभूतों को स्वीकारा था कि हवा, पानी, जल और अग्नि, इन सबको जो था मतलब उसने स्वीकारा था। तो ये चार्वाक दर्शन जो थे वो नास्तिक संप्रदाय में पहले आए थे। इसके बाद हम लोग देखते हैं कौन-कौन से संप्रदाय इसके अंतर्गत आए। दूसरा हमारा जैन दर्शन आया। इसने भी क्या किया कि ये भी एक नास्तिक संप्रदाय था। इसने वेदों की सत्ता को नहीं स्वीकारा। इसने कहा कि वेद जो हैं वही सर्वोपरि नहीं होते हैं, बल्कि इसका जो मुख्य उद्देश्य था यह कहता था कि वेदों की सत्ता को मत स्वीकार करो, व्यक्ति को ऐसे काम करने चाहिए जो उसे मुक्ति की ओर प्रवृत्त करे। मतलब इन्होंने क्या कहा था कि अपना मुख्य मार्ग, इनका मुख्य उद्देश्य जो था वो मोक्ष प्राप्त करना था, यानी ऐसे कार्य करो जिसका मुख्य उद्देश्य जो है वो मोक्ष प्राप्त करो। मतलब ज्ञान का जो मुख्य आधार होता था, यानी अंतिम लक्ष्य था, वो जैन धर्म का क्या था, मोक्ष की प्राप्ति थी। इसके आधार पर जैन दर्शन ने तीन तरीके के जो आ, मतलब आ, जो चरित्र थे उनका विकास किया। सबसे पहले उन्होंने कहा सम्यक ज्ञान, मतलब अच्छा ज्ञान प्राप्त करो, ऐसा ज्ञान प्राप्त करो जो क्या हो हमारे जीवन के लिए, वर्तमान जीवन के लिए कार्यरत हो, यानी काम करे। उसके बाद में यदि आप, आप अच्छा ज्ञान प्राप्त करते हैं तो आपका क्या होगा, सम्यक चरित्र, आपके चरित्र का अच्छा निर्माण होगा। ठीक है, यदि आपका ज्ञान अच्छा है तो उस हिसाब से आपके चरित्र का अच्छा ज्ञान मतलब निर्माण होगा। और उसके साथ ही सम्यक दर्शन का मतलब है आप जो है वो जीवन में आदर्श मूल्य प्राप्त कर लेंगे और साथ ही साथ में आप मोक्ष की तरफ अग्रसरित हो जाएँगे। तो इस तरीके से जैन दर्शन ने तीन चरित्रों को स्वीकारा था। सबसे पहला था सम्यक ज्ञान, ज्ञान मिला, उसके बाद चरित्र का विकास हुआ और उसके बाद हम लोगों ने दर्शन किए किसके, भगवान के, यानी हमें मोक्ष की प्राप्ति मिल गई। भगवान तो इन्होंने माना ही नहीं था। उसके बाद में लास्ट में आया था जो बौद्ध दर्शन, यानी चार्वाक दर्शन बता दिया आप लोगों को, बौद्ध दर्शन बता दिया। चार्वाक दर्शन में इन्होंने सबसे पहले कहा था प्रत्यक्ष को मैं सब कुछ माना था और जैन धर्म में इन्होंने मोक्ष को सब कुछ मान लिया। बौद्ध धर्म के जो प्रवर्तक थे वो गौतम बुद्ध थे। इन्होंने ज्ञान को चार सत्यों में बांटा। इन्होंने ज्ञान को चार सत्यों में बांटा। इन्होंने कहा कि दुख है, मतलब संसार में दुख पाया जाता है, दुख का कारण है, मतलब दुख होने का कुछ ना कुछ तो कारण होता है और दुख का कभी ना कभी अंत भी होता है। और दुख को दूर करने के क्या उपाय हैं, अगर हम लोग दुख को दूर करना चाहें तो क्या उपाय हैं। तो इन दुख को दूर करने के लिए इन्होंने अष्टांगिक मार्ग बताया कि अगर कोई व्यक्ति इन अष्टांगिक मार्गों पर मार्गों पर चलता है तो वो क्या कर सकता है, दुख को दूर कर सकता है तथा दुख का अंत कर सकता है। ठीक है, वो क्या बताया, सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक्य, सम्यक कर, कर्मांत, आजी सम्यक आजीविका, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि। यदि कोई इन व्यक्ति जो है वो इन आठ अष्टांगिक मार्गों को अपना ले तो वह संसार में दुख से दूर हो सकता है, क्योंकि सबसे मेन सत्य जो है वो दुख ही है संसार में। फिर लिखा है बौद्ध धर्म को दो धार्मिक संप्रदाय में बाद में तोड़ दिया गया इनकी मृत्यु के पश्चात, जिसे हीनयान या महायान कहा गया। बौद्ध संगति में ही इनको दो भागों में तोड़ा गया था। तो अब आस्तिक संप्रदाय को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। आई होप आप लोगों को हमारा पढ़ाया गया वीडियो जो है वो अच्छे लग रहे हों, और अगर आप लोगों को इसी तरीके से थर्ड, फोर्थ और सेकेंड सेमेस्टर के नोट्स चाहिए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।